सो हेलो फ्रेंड्स, कल कल मैंने बहुत जन को बोला था कि मैं एक वीडियो बनाऊंगा जिसमें आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप लोगों को कौन सा कॉलेज में एडमिशन लेना है, आप लोगों को कितने मार्क्स आएंगे, तो आप लोग को कौन कौन सा कॉलेज मिल सकता है। इस वीडियो में वही बताऊंगा कि how to choose the right college for admission according to your marks. मतलब मार्क्स आपका जितने मिलेंगे उसी हिसाब से आपको कौन कौन सा कॉलेज मिल सकता है, ठीक है। तो उस पर डिस्कस करते हैं कि आप कौन, आपका कितने, अगर सेवेंटी परसेंट आया, एटी परसेंट आया, नाइन्टी परसेंट आया, तो आपको कौन कौन सा कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए और कौन कौन सा कॉलेज आपके लिए बेस्ट है। तो चलिए हर एक कॉलेज बता देता हूँ क्या क्या कर सकते हैं एडमिशन। तो सबसे पहला है, अगर आप स्कोर करते हो more than eighty five percent in best of four, best of four subject में, सॉरी बेस्ट ऑफ फाइव होगा, अब कुछ कुछ कॉलेज बेस्ट ऑफ फोर लेते हैं, तो बेस्ट ऑफ फाइव में अगर आपका एटी फाइव होगा, यहाँ बेस्ट ऑफ फाइव ही समझिए, बेस्ट ऑफ फाइव में अगर एटी फाइव परसेंट अगर आपका होता है तो आप कौन कौन सा कॉलेज में आपको पहले भरना चाहिए। तो सबसे पहला गोयनका कॉलेज, आप एटी फाइव परसेंट से अबव आप, आपका आता है तो आपको गोयनका कॉलेज भरना चाहिए। गोयनका कॉलेज में माने कि हमेशा कट ऑफ नाइन्टी में ही रहता है, लेकिन नाइन्टी टू नाइन्टी फाइव में रहता है कट ऑफ। लेकिन इस बार क्या हुआ तो एग्ज़ाम नहीं हो रहा है तो, तो मेरा, मुझे लगता है कि थोड़ा कट ऑफ कम होगा, इसलिए आपको गोयनका कॉलेज में भरना चाहिए एट, अगर एट्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा आपको आता है तो। उसी हिसाब से अगर आपका एट्टी फाइव परसेंट ज़्यादा आ रहा है लेकिन आपका मैथ्स है तो आप जेवियर में ज़रूर भर लीजिए। जेवियर में ज़्यादा चांसेस है क्योंकि उसमें मैथ्स है तो थोड़ा कट ऑफ उसमें, उसमें भी कम आता है थोड़ा, ठीक है। भले आपका फर्स्ट लिस्ट में नाम ना आए लेकिन सेकंड थर्ड में आ ही जाएगा, ये तो ऑलमोस्ट है कि ज़्या-, बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपका आ जाएगा। तो Goenka college Saint Xavier college हो गया। Heramba Chand college, Heramba Chand college South City college का डे सेक्शन है, डे सेक्शन में होता है, ये भी अच्छा कॉलेज है, ऐसा नहीं है कि ये भी टॉप फाइव टॉप टेन में आता है ये कॉलेज, और ये भी अच्छा है। अगर आपका इसको, अगर इन केस मैं ये बताना चाहता हूँ आप लोगों की, आप लोगों को हमेशा छ-, तीन चार मतलब आपको बैकअप रखना पड़ेगा कॉलेज का। आप सोचो कि मेरा एटी नाइन्टी परसेंट आया तो मैं गोयनका कॉलेज में फॉर्म भर के छोड़ दूंगा, नहीं, ये बहुत गलत बात है। आप लोगों को तीन चार कॉलेज में फॉर्म भर के रखना है, क्योंकि हो सकता है किसी, किसी साल कट ऑफ ज़्यादा आ जाए और आपका नाम ही ना आए, उसके बाद आपने तो किसी और कॉलेज में फॉर्म भरा ही नहीं है तो आपका, और सबका उस वक्त जब तक मेरिट लिस्ट निकलेगा तब तक आप सबका रजिस्ट्रेशन भी क्लोज हो जाएगा, तो आप क्या करेंगे, आपका एक साल पूरा बर्बाद हो जाएगा। इसलिए हमेशा चार पांच कॉलेज में आपको बैकअप के लिए भरना ही है भरना। मेरा खुद नाइन्टी सिक्स परसेंट आया था, मैं चार कॉलेज में भरा था बैकअप के लिए, भले ही चारों में फर्स्ट लिस्ट में नाम आ गया था लेकिन बैकअप लेना बहुत ज़रूरी है। और फॉर्म के कितना सारे तो गवर्नमेंट कॉलेज है, ऑलमोस्ट ninety five percent government college है, तो सब सबका फीस लगता है एक सौ, दो सौ, एक सौ, दो सौ यही करता है, तो आपको भरना ही पड़ेगा, आपको बैकअप के लिए करना ही पड़ेगा, ठीक है।
जयपुरिया कॉलेज जयपुरिया कॉलेज भी बहुत फेमस है, इसमें भी ले सकते हो अगर आपको एटी फाइव से परसेंट से ज़्यादा आता है तो। भवानीपुर कॉलेज भवानीपुर कॉलेज ऐसा कॉलेज है जहाँ पे आपका सिक्सटी फाइव परसेंट भी आता है तो भी एडमिशन हो जाएगा, सेवेंटी, एटी, नाइन्टी जितना भी है आपका एडमिशन हो जाएगा। इसमें फ़ीस थोड़ा ज़्यादा है, प्राइवेट कॉलेज है और इसमें एक बार एक तो प्लस पॉइंट है कि आपका अटेंडेंस का उतना झमेला नहीं है, बाकी सब कॉलेज में अटेंडेंस का झमेला है। तो भवानीपुर कॉलेज में बहुत लोग जो लोग जिन लोग फाइनेंशियली स्ट्रांग है वो लोग जाते हैं, जिन लोग फाइनेंशियल वीक है इसको उन लोगों को फर्स्ट सेमेस्टर में सिर्फ पैसा लगता है, उसके बाद अगर आप अच्छे से पढ़ते हैं तो आपको स्कॉलरशिप मिल जाता है। इवन आपका ट्वेल्थ में अच्छा मार्क्स आता है तो आपको स्कॉलरशिप कुछ मिल हद तक मिल जाता है। तो भवानीपुर कॉलेज में फैकल्टी भी अच्छा है, ऐसा नहीं है कि ख़राब है। उसके बाद शिव शिवनाथ शास्त्री, अगर आप गर्ल्स हो, अगर आपका एटी एटी फाइव परसेंट में मार्क्स आता है, एटी फाइव टू नाइन्टी में मार्क्स आता है तो आप शिवनाथ शास्त्री में भर लो। ये मॉर्निंग सेक्शन है, मॉर्निंग सेक्शन उन लोग के लिए बेस्ट है क्योंकि मॉर्निंग में आपका मॉर्निंग में दस ग्यारह तक कॉलेज ख़त्म हो सकता है, उसके बाद आपका पूरा डे फ्री मिलता है, उसके बाद आप जो भी कुछ कर सकते हैं। वही डे में डे सेक्शन थोड़ा टाइमिंग थोड़ा लड़खड़ाता है, ये मॉर्निंग ये ओनली फॉर गर्ल्स है। अगर आपका एटी फाइव से ज़्यादा आता है तो डेफिनेटली इवन एट्टी टू नाइन्टी में भी आता है तो आप डेफिनेटली शिवनाथ में भी भरिए। तो इतना बता रहा हूँ कि आप लोग को बैकअप लेके चलना है चार पाँच कॉलेज में। अब बेथुन कॉलेज, बेथुन कॉलेज में भी अगर आपका एटी फाइव परसेंट ज़्यादा आता है तो डेफिनेटली ये भर लीजिए। तो बेस्ट मतलब इस इनफैक्ट यही मतलब हुआ कि आपका अगर एटी फाइव से ज़्यादा आता है तो अपने एक तो बेस्ट कॉलेज चुनिए ही, बैकअप में तीन चार कॉलेज ज़रूर चुनिए जो कि इसमें थोड़ा थोड़ा कम परसेंटेज कट ऑफ रहता है। उससे क्या होगा कि आपका सिक्योर हो जाएगा कि आपका इसमें नहीं आया तो इसमें इसमें आएगा। और डेफिनेटली एक फैक्ट बताता हूँ, कॉलेज सिर्फ नाम का होता है। भले आपके गोइंका मैं, मैं एक ओरिजिनल मतलब ऑनेस्ट रिव्यू दूंगा, कॉलेज सिर्फ नाम का होता है, ठीक है। कुछ कुछ कॉलेज में एक्स्ट्रा होता है, लेकिन बेसिकली बहुत सारे कॉलेज में सिर्फ, क्योंकि मान लीजिए for for example university of Calcutta में उन लोग के खुद के टीचर्स होते हैं, कभी मन चाहा कि शिवनाथ शास्त्री के टीचर गोइंका में डाल दिया, शिफ्ट कर दिया, कभी इसका टीचर उधर कर दिया, तो आप सोचो कि टीचर वहाँ कॉलेज अच्छा है, कॉलेज स्टूडेंट से बनता है, ठीक है, कॉलेज स्टूडेंट कल को अगर कोई अच्छे स्टूडेंट गोइंका कॉलेज में फॉर्म नहीं भरेंगे तो उनका उसका भी कट ऑफ डाउन हो जाएगा, सेवेंटी परसेंट में आ जाएगा। इसलिए उसके थोड़ा नाम है, इसलिए लोग जाते हैं। भले वैसा कुछ नहीं कि फैकल्टी बहुत अच्छा है, नॉर्मल जैसे सब कॉलेज में होते हैं वैसे ही है, ऐसा नहीं कि उसके फैकल्टी बाकी सब कॉलेज से बहुत हाई लेवल के हैं, हाई लेवल के समझाते हैं, वैसा नहीं है, सब नॉर्मल है। आपको बेसिकली बीकॉम करना है और साइड में कुछ एक्स्ट्रा प्रोफेशनल करना है, बस आपको वही कॉलेज में जाना है जिसमें टाइमिंग आपका अच्छा हो, आपको कुछ टाइमिंग क्लैश ना करे, बस और कुछ नहीं, और जिससे आप प्रोफेशनल कोर्स करके आपको अच्छा कर पाओ, ठीक है। और अगर आपका स्कोर सत्तर से पचासी परसेंट, एटी फाइव परसेंट अगर बेस्ट ऑफ फाइव में आता है, बेस्ट ऑफ फोर नहीं बेस्ट ऑफ फाइव में आता है, तो आप कौन कौन सा कॉलेज में भरोगे? हेरम्बा चंद कॉलेज में भरना, शिवनाथ शास्त्री ऑफ गर्ल्स में हो तो गर्ल्स में शिवनाथ शास्त्री के लिए। श्री शिक्षा यतन में भी भरना, वो तो वो भी प्राइवेट कॉलेज है, लेकिन उसका फैकल्टी बहुत अच्छा है, बहुत कुछ है। आप जयपुरिया कॉलेज में भर सकते हो, क्योंकि उसका कट ऑफ माने कि 85 तक जाता है, लेकिन क्या पता इस बार कम होगा तो मे बी एटीज़ में आ जाए, 78 में आ जाए, एटीज़ में आ जाए, तो आपको बैकअप के लिए एक तो ये सब चीज़ आपका टॉप कॉलेज होना चाहिए। अब बैकअप के लिए और सब कॉलेज है, मौलाना आज़ाद कॉलेज है, city college of commerce and business administration है, उमेश चंद्र कॉलेज है, प्रफुल्ला चंद्र कॉलेज है, जोगमाया देवी कॉलेज है, ये सब कॉलेज है जिसमें आप बैकअप के लिए आप भर सकते हो, ठीक है। अब एक चीज़ हमेशा याद रखना, कॉलेज में सिर्फ आप टाइमिंग के बेसिस पे जाओ, पढ़ाई आपको खुद से करना है, मार्क्स ये नहीं है मार्क्स खुद से लाना है बस। उसके बाद अगर आपका सेवेंटी परसेंट से कम आता है तो बेस्ट ऑफ फोर में तो आप भवानीपुर कॉलेज में, भवानीपुर कॉलेज में क्या होता है, आपका कम मार्क्स भी आता है तो आपको फीस देना पड़ेगा और आपका एडमिशन हो जाता है, क्योंकि मतलब आप उस वक्त आपको कम मार्क्स आएगा तो आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगा, बट आपका एडमिशन हो जाएगा। उमेश चंद कॉलेज में अगर सेवेंटी परसेंट से कम है तो आप ट्राई कर सकते हो। एजेसी बोस कॉलेज ट्राई कर सकते हो, इसमें थोड़ा कट ऑफ कम होता है, जलान कॉलेज कट ऑफ कम होता है। प्रफुल्ला चंद्र कॉलेज इवनिंग है, इसलिए जो जो कॉलेज का टाइमिंग थोड़ा मॉर्निंग वाला कॉलेज का टाइमिंग मीन्स कि कट ऑफ थोड़ा ज़्यादा जाता है इवन, और जिसका इवनिंग होता है उतना ही कट ऑफ कम हो जाता है, डे में थोड़ा कम, उसी हिसाब से आप समझ सकते हो। अगर आपका मार्क्स बहुत कम आया तो आप इवनिंग में ट्राई करोगे तो इवनिंग में आपका डेफिनेटली आ जाएगा। जोगमाया देवी कॉलेज मॉर्निंग है, लेकिन थोड़ा कट ऑफ इसका कम हो जाता है, only for girls. Shyama Prasad college है, बंगवासी कॉलेज, इसका तीन सेक्शन है, मॉर्निंग है, बंगवासी है, ये है, सुरेंद्रनाथ कॉलेज है आपका, मौलाना आज़ाद है। तो ये सारा कॉलेज आप भर सकते हो अगर आपको सेवेंटी से कम आए तो। होपफुली आपको आप टेंशन नहीं होगा कि कौन सा कॉलेज भरे, बट एक चीज़ हमेशा याद रखना, आपको बैकअप तीन चार कॉलेज में भरना ही है फॉर्म, बैकअप में भरना ही है ताकि आपको कुछ प्रॉब्लम ना हो बाद में, ठीक है। यहीं तक था वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। So thank you so much, take care.